यार अब मैं फिल्म के हिसाब से ही बोल सकता हूँ ऐसे, वरना मैं अपने बारे में ऐसा बातें करूँगा तो अजीब लगेगा अपने आप को, मैं कुछ Love Guru समझने लग गया हूँ। अ, अ, हमारे फिल्म के हिसाब से या कहानी के हिसाब से जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो यही है कि अगर जो इंसान एक दूसरे को माफ़ कर सकता है, माफ़ी मांग सकता है अगर गलती हो जाए। रिश्तों में बहुत गलतियाँ होती हैं, झगड़े होते हैं, कभी-कभी टूट भी जाते हैं, बंद भी जाते हैं, दरार आ जाती है। और ये हम टेलीविज़न पे अपने बहुत सारे शोज़ करके आए हूँ, <laughs> जितने भी डेली सोप्स होते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम प्रॉब्लम चल रही है ना रिश्तों में, तो देख के मैं हैरान ही रह गया यार। <laughs> एक तो क्या प्रॉब्लम थी, एक लड़की पैसा नहीं खर्च करने देती, दूसरा हस्बैंड पैसा ज़्यादा खर्च करता है, बड़े बड़े अजीब अजीब चीज़ें देख कर आया हूँ मैं। तो उन सबको भी अगर इकट्ठा कर लो, एकत्रित कर लो, तो I think जिस इंसान में माफ़ करने की क्षमता है, I think वो बहुत बड़ा दिल वाला होता है। बाकी तो ठीक है, प्यार करना, गाना गाना, मोहब्बत करना, giving nature, loving nature, liking nature, warmth and goodness, वो सब में होती है कहीं ना कहीं अपने अपने रिश्तेदारों के लिए। लेकिन I think जो इंसान रिश्ते नातों में एक दूसरे को माफ़ करके आगे बढ़ सकता है, I think उससे बड़ी, क्योंकि ना अगर हम खलल तकलीफ़ दिमाग में रखें तो नेगेटिविटी बहुत हो जाती है कि मेरे को सपोज़ एक्स हैं, Kajol हैं, सपोज़ इनसे मेरा कुछ परेशानी है साल पहले, वो ज़िंदगी भर रहती है, तो ऐसा सब नेगेटिव होता है फिर हर बात हाँ, खुद ही को ज़्यादा तकलीफ होती है।
खुद को तकलीफ होती है more than the other person I think बहुत ज़्यादा waste of energy and time.
हाँ, it's a difficult thing to do, but I think to be able to forgive, move on and accept everybody with their little frailties and uh, uh, weaknesses, I think that's the biggest Dilwala. कि जज नहीं करते हम एक दूसरे को यार, कि ये ऐसा नहीं है, वैसा क्यों नहीं है, मेरे को जज मत करो। मुझे लोग कहते हैं सच नहीं बोलता, वो ठीक है, अगर नहीं बोलता तो नहीं बोलता, प्यार करो फिर। <laughs>